बांगलादेश के पास भारत के आगेंस्ट एक खास हत्यार है इन इमिजस को जरा ध्यान से दिखे बांगलादेश का ये सीक्रेट वेपन इन ही इमिजस में छुपा हुआ है और वो है फैशन कपडे, टेक्स्टाइल्स जिनकी मदद से बांगलादेश भारत में आने वाले जॉब्स खा रहा है जारा, H&M, Levi's जैसे मल्टी मिलियन डॉलर कमपनीज अपने कपड़े बांगलादेश में बनाना पसंद करते हैं क्रिकेट में बांगलादेश हमसे सिर्फ एक रंद की मार्जन से हारता है लेकिन जब एक्सपोर्ट की बात आती है तो बांगलादेश हमें 100 या 200% की मार्जन से हाराता है कैसे? आईये जानते हैं आज के इस वीडियो में हम ऐसे मुद्दों की बारे में बात करते हैं जो भारत को at least 1% भैतर बना सकते हैं लेकिन ये 10 मिनट के वीडियोज बनाने के लिए हमें literally कुछ हफतों के लिए research करना पड़ता है अगर आप हमारे काम को support करना चाहते हैं तो please हमें subscribe या फिर follow करना ना भूली ये आपके लिए तो free है लेकिन इससे हमारी बहुत अल्पूत है आप सोच रहे होंगे कि हम बांगलादेश की बात क्यों करें तीन साल पहले pandemic के दौरान एक news काफी famous हो गई थी कि अब बांगलादेश ने per capita GDP में भारत को पीछे छोड़ दिया तो भारत world trade का सिर्फ 3% contribute करता है और बांगलादेश 6% यानि हम से double ये हम भारत को criticize करने के लिए नहीं अपने neighbors के accomplishments को acknowledge करने के लिए कह रहे हैं चलिए थोड़ा rewind करते हैं बात है 19th century की जब कोलकता में Fort Gloucester में पहली cotton textile mill बनी फिर कुछ ही सालो बाद Mumbai में Bombay Spinning and Weaving Company बनी ब्रिटिशों की जमाने में कानपूर, Ahmedabad, Faridabad, Mumbai जैसे शहरों को Manchester of the East कहा जाता था और उनके आने से पहले भी कई centuries के लिए भारत का सबसे बड़ा export हुआ करता था cotton आज का बांगलादेश यानि उस जमाने का East Bengal अपने soft muslin cloth के लिए famous था लेकिन ब्रिटिशों ने हमारी indigenous textile industry को कुछ ऐसे तोड़ा कि भारत उससे ठीक तरह से उभर ही नहीं पाया लेकिन बांगलादेश ने must come back किया इस come back की शुरुआत होई 1974 में इस साल multi-fiber agreement हुआ इस agreement ने कुछ कोटास यानि limits सेट की ये agreement कहता है कि हर developing देश एक develop देश को सिर्फ पर एक particular amount ही export कर सकता है उसके ओपर नहीं ये develop देशों की चाल थी क्योंकि वो समझ गये थे कि भारत जैसे developing देश उन्हें अच्छे और सस्ते कपड़े export कर रहे हैं और इससे उनके local industries पर असर हो रहा है लेकिन ये limits बांगलादेश पर लागू नहीं हुए क्योंकि बांगलादेश नया नया देश बना था वो developing देश इस category में आता ही नहीं था वो एक गरीब देश था development ना होना बांगलादेश की development का reason बना South Korea की Devu company ने बांगलादेश के देश governments के साथ एक joint venture किया ताकि वो बांगलादेश में कपडे बनाया और उन्हें export करे 130 लोगों ने वहां से training ली ये लोग काफी smart थे उन्होंने वहां से training तो ली लेकिन फिर उन्होंने quit करके खुद की company start की 130 में से 115 लोगों ने यही किया और धीरे धीरे बांगलादेश के government exports बढ़े 1981 में ये exports 3.5 million US dollars के थे और 2007 तक ये 10.7 billion हो गए Billion with a B That's a growth of 3,05,000% in just 26 years ये possible हुआ इस quota system की वज़े से जिसने चाइना, भारत और दूसरे developing देशों पर limits लगा है जिनसे बांगलादेश free था, ये system 1995 में खतम हो गया लोगों ने सुचा कि अब बांगलादेश की unlimited growth पर ceiling लग जाएगा और बाकी देशों को भी chance मिलेगा, लेकिन हुआ कुछ और meet America, professional troublemaker इन्होंने बांगलादेश को least developing nation इस category में डाल दिये सुनकर बुरा लगता है, लेकिन actually ये बांगलादेश के लिए good news थी क्योंकि फिर उन्हें trade में preference मिलने लगा इसे generalized system of preference कहते हैं आज होता ये है कि उनके exports पर कोई duty यानि tax लगता ही नहीं तो होता क्या है? उनके कपड़े और सस्ते होते हैं developed देशों के लिए उनके कपड़े खरीदना और आसान हो जाता इसी तरह सब कपड़े बन जाते हैं made in Bangladesh EU ने भी इसमें America का साथ दिया और everything but arms scheme निकल जिसमें Bangladesh के produce पर कोई duty नहीं लगता result? Bangladesh की government industry 15% से भी जादा rate से grow करती है चप्टर 2. भारत और बांगलादेश आज भारत का है? भारत के ready-made garments की export 2022-2023 में कुद 16 billion dollars की थी और इन कांट्रास्ट, Bangladesh की ready-made garment exports July 22 से April 2023 तक already 38.57 billion dollars cross कर चुकी थी USA में एक shirt बनाने का खर्चा 60 dollar है वही shirt अगर भारत में बना तो उसका cost 50 cents होगा और वही shirt अगर बांगलादेश में बनेगा तो उसकी cost 22 cents होगी Less than half of India's price अब West की businesses होते तो चिंदी हैं उन्हें 28 cents बचाने हैं तो वो बांगलादेश को जुनते हैं लेकिन cost एकलौता factor नहीं है Efficiency matters too बांगलादेश के companies जिस order को 50 दिन में पूरा करता हैं उसी order को खतम करने के लिए भारत को 63 देज लगता हैं भारत बड़ा देश हैं तो माल को port तक पहुंचाते पहुंचाते 10 दिन लगते हैं वेरास बांगलादेश ये काम सिर्फ एक दिन में करता है बांगलादेश ने काफी strategically अपनी textile industry design की है Porter Diamond Theory of National Advantage टॉप MBA colleges में सिखाय जाता है जो कहता है कि हर देश के पास कोई ना कोई advantage जरूर होता सरकार को बस उसे identify करने की और उस पर capitalize करने की जरूरत होती है कैसे? चार points इस model को भारत और बांगलादेश दोनों पर apply करके देखते हैं factor conditions यानि factors of production कोई चीज़ produce करने के लिए कुछ inputs लगते हैं like land, labor, capital, technological advancement, etc एक देश में कितना fertile land है, oil, natural gas, gold जैसे natural resources कितने हैं ये उसके control में नहीं लेकिन technology, skilled labor, infrastructure ऐसे resources एक देश के control में हैं बांगलादेश के पास एक बड़ा labor pool है और उन्होंने garments के export के लिए अपना infrastructure optimum बना है उनकी राजधानी ढाका खुद एक port है जहां से garments export हो सकते हैं भारत में raw materials एक corner में बनते हैं पैक्टरी कहीं और होती है और ports कहीं और बन बीच में connectivity बहुत कम है तो भारत logistics में पीछे पड़ जाता है बांगलादेश का छोटा size उसके लिए advantage बन जाता है At the same time भारत में electricity बांगलादेश से 40% ज्यादा मेंगी है कुछ लोगों को free में electricity देने से अच्छा है कि overall electricity infrastructure improve करने पर focus करो लेकिन infrastructure developments invisible होते हैं In comparison हर माई ने 100 unit तक free electricity आपके बिल में दिखता है इसलिए भारत में freebies पर ज्यादा focus है भारत में logistics expensive है electricity expensive है वैसे ही labor भी expensive है बांगलादेश में average salary सिरफ 5000 रुपे पर month है वेरास भारत में वो double है And most importantly बांगलादेशी textile industry majorly महिलाएं चलाती है बांगलादेश बहुत सारी महिलाओं को employment देता है भारत का economic survey ये मानता है कि इस inclusion की वज़े से society में बहुत बदलाव आए है Porter diamond model का दूसरा point है demand conditions बांगलादेश में जो कपडे बनते हैं उनकी local demand काफी कम है और international demand काफी हाए भारत में उल्टा है भारत में textile exports कम हो रहा है लेकिन textile industry पिछले 15 सालों में तीन गुना बढ़ी है from just 28 billion dollars in 2005 to 75 billion dollars in 2020 इस model का तीसरा point है related and supporting industries पंगलादेश में banks, raw material suppliers insurance companies, logistics companies सब साथ मिलकर काम करते हैं ताकि देश exports बढ़ा सके भारत में textile industry के raw material manufacturing, export ये तीनों factors अलग-अलग state में होते हैं और अलग-अलग states के अलग-अलग policies होते हैं तो solution निकालना किसी एक सरकार के लिए possible नहीं होता states को मिलकर solutions ढूढने होंगे और इसमें politicians का क्या फायदा तो कोई action नहीं ली जाती textile companies कहती है कि उन्हें भारत में loan लेना महेंगा पड़ता Port-a-diamond model का आखरी point है firm strategy, structure and rivalry ये mainly एक sector की companies को देखता है Companies कितनी बड़ी है कितने employees है company में और companies की बीच में rivalry कितनी है Bangladesh है textile companies में on an average 797 workers है भारत में ये number 240 है इसका एक reason शायद है हमारे labor laws कई सारी companies regulations award करने के लिए छोटे रहते हैं and this impacts productivity अगर आपने school या college में economics पढ़ा होगा तो ये term जरूर सुनी होगी economies of scale मतलब ये कि एक company को production efficiency बढ़ाने से cost advantages मिलता है production बढ़ाने से costs कम होता है for example अगर आपको t-shirts बनाने हैं तो फिर आप raw materials खरीदेंगे factory लगाएंगे लोगों को hire करेंगे और इतना सब करने के बाद अगर आपने सिर्फ एक t-shirt बनाया तो उस एक t-shirt की cost क्या होगी कुछ लाख रूपए क्योंकि अगर आप एक t-shirt बनाया या एक लाख कुछ costs होती हैं fixed costs एक लाख t-shirts बनाने पर ये cost एक लाख units में divide हो जाती है that's economies of scale बांगलादेश में एक worker अपनी shift में 19 piece garments बनाता है और भारत में सिर्फ 7-10 garments बनता है इस high output की वजए से बांगलादेश के कपडों की cost भारत की cost दे कम 2016-17 के economic survey ने इस problem को अच्छी तरह के से capture कि चैप्टर 3 conclusion Least developed country सुनने में ये एक slur या फिर एक गाली लगती है लेकिन बांगलादेश ने इसी को अपनी strength बनाया इससे मिलने वाला हर trade advantage बांगलादेश ने उठाया और दुनिया भर की fast fashion industry को उनके पास attract कि The point being बांगलादेश हमें सिखाता है कि एक disadvantage भी एक advantage बन सकता है अगर vision हो तो 2025 तक बांगलादेश इस least developed category में रहने वाला है उसके बाद चायद ये status change हो उनका ये status revoke हो और वो upgrade हो जाए लेकिन इससे बांगलादेश के कपडों के cost फटक से बढ़ेंगे ऐसे situation में हमें ready रहना ही होगा हो सके कुछ companies alternatives ढूंडे भारत के लिए एक बड़ी opportunity ये है कि बांगलादेश कपडे जरूर बनाता है लेकिन उनके पास raw materials नहीं है वो ये सारा import चायना से करता है तो क्या हम उन्हें convince नहीं कर सकते कि ये raw materials चायना से नहीं हम से import करें ताकि बांगलादेश की textile industries का हमें भी फायदा हो भारत और बांगलादेश ने South Asian Free Trade Agreement sign किया हुआ है called SAFTA SAFTA के अंडर दोनों देश अपने products पर tax नहीं लगाएंगे इस provision के अंडर बांगलादेश भारत को अपने कपडे बेजता है हमने कई ब्रांड जैसे देखे हैं जो बांगलादेश से कपडे खरीता है भारत की weaving capacity दुनिया में सबसे ज़्यादा है तो हमें भी figure out करना होगा कि हम उन्हें और ज़्यादा export कैसे करें and most importantly हमें women participation in workforce बढ़ाना होगा इस वीडियो की शुरुआत में हमने एक secret weapon की बात की actually ये weapon कोई industry नहीं वो है नारी शक्ती सोचे क्या बांगलादेश एक conservative society नहीं बिलकुल है लेकिन जब economics की बात आती है तो सारे families अपने regressive विचारों को पीछे छोड़ महिलाओं को काम पर भेजते हैं ये एक superpower है क्योंकि इस से आपके population का 50% waste नहीं होता एक homemaker होना एक बहुत बड़ी बात है और हम homemakers की बहुत इज़त करते हैं अगर हमारी मा और दादी स्कूल से आने के बाद हमारे लिए घर पर ना होती तो एक support system नहीं बनती अक्सर और तो को शादी करने के बाद अपना job छोड़ना पड़ता है उनके husbands कहते हैं हम कमा रहे तुम्हें काम करने की क्या जरूरत ये attitude हमारे देश को पीछे खीच रहा है लेकिन at the same time ये समझना जरूरी है कि कुछ औरतों के लिए एक homemaker बनना एक choice होती है और कुछ लोगों के लिए forcefully थूपी हुई जिम्मेदारी चलिए किसी और बात के लिए नहीं तो फिर देश की economy के लिए ही सही हमारे आधे population को घर के पिंजरे में बंद करना बंद करते हैं उन्हें आत्मनिर्भर बनाते हैं ताकि देश भी आत्मनिर्भर बने अगर आपको इस वीडियो से value मिली कुछ नहीं सीखने मिला तो इसे अपने दोस्तों के साथ share कीज़े क्योंकि आप देश के लिए एक उमीद की किरण आप ही है जो problems को identify कर सकते हैं और हमारे आस पडोस के देशों से सीख सकते हैं और मेरा भारत महान ये सिर्फ ट्रक के पीछे नहीं पूरी दुनिया से बुलवा सकते हैं और यहीं important बात आप तक पहुंचाने से मुझे बाराख पड़ दोस्तों थे दोस्तों thank you so much for watching this video तल दियां अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो वो like button प्रेस कीज़े ऐसे और वीडियो देखने के लिए चैनल को subscribe कीज़े भारत का passport इतना week क्यों है जानने के लिए यहां पर click कीज़े British Royal Family के पास कितना पैसा है जानने के लिए यहां पर click कीज़े thank you so much for watching क्योंकि आपके support से हमें भाराख पड़ दो